हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Techno Goal. तो देखिए, सबसे पहले अपने पास क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन संख्या एक है, एक कार्यखंड की ऊंचाई निम्नलिखित में से किस यंत्र द्वारा मापी जाती है? देखिए, हाइट की बात कर रही है, है ना। एक कार्यखंड की ऊंचाई निम्नलिखित में से किस यंत्र द्वारा मापी जाती है? तो देखिए, सबसे पहले अपने बात करते हैं डायल गेज के द्वारा। तो क्या डायल गेज के द्वारा माप सकते हैं? नहीं माप सकते, तो डायल गेज अपने पास नहीं है। स्लिप गेज के द्वारा माप सकते हैं? नहीं माप सकते, गलत है। तो अपने पास बच्चा कौन सा? वर्नियर हाइट गेज। तो वर्नियर हाइट गेज एक प्रकार का मार्किंग टूल है, लेकिन इसके साथ साथ ये क्या करता है, ऊंचाई भी मापता है, ध्यान रखना, ठीक है। तो वर्नियर हाइट गेज इसका राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास है, कौन से गेज के द्वारा ग्रूव की गहराई परिशुद्धता से मापी जाती है? ध्यान रखना, यहाँ कौन से गेज की गेज के द्वारा ग्रूव की गहराई, ग्रूव है, स्लोट है, होल है, ब्लाइंड होल है, है ना, उनकी गहराई मापने के लिए अपने कौन से टूल का यूज करते हैं? तो देखिए, सबसे पहले बात आती है डायल गेज के द्वारा। नहीं, डायल गेज के द्वारा अपने प्रयोग नहीं करते यहाँ। उसके बाद है वर्नियर डेप्थ गेज के द्वारा, फिर टेम्पलेट के द्वारा, प्रोटेक्टर के द्वारा। देखिए, टेम्पलेट भी के द्वारा भी अपने प्रयोग नहीं करते, प्रोटेक्टर के द्वारा भी अपने प्रयोग नहीं करते। तो ग्रूव की गहराई, तो ग्रूव की गहराई देखिए, आपको पता है गहराई को अपने क्या बोलते हैं, डेप्थ बोलते हैं। तो डेप्थ क्या है, वर्नियर डेप्थ गेज है ना, इसके अंदर आ रहा है डेप्थ। तो इसी प्रकार से आप याद रख सकते हो, इसका राइट अपने पास आंसर है वर्नियर डेप्थ गेज के द्वारा अपने क्या प्रयोग करते हैं, गहराई मापते हैं। चाहे गहराई वो स्लोट की है, चाहे ग्रूव की है, चाहे ब्लाइंड होल है या थ्रो होल है, कौन सा भी है, उसकी गहराई मापनी है तो अपने किसका प्रयोग करेंगे, वर्नियर डेप्थ गेज के द्वारा, है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अपने पास, मास प्रोडक्शन में निर्मित मशीन पार्टों को किस यंत्र द्वारा मापा जाता है? देखिए, यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान रखने योग्य बात है, मास प्रोडक्शन नाम आ रहा है। मास प्रोडक्शन को अपने को आपको पता है किसे बोलते हैं, बहु उत्पादन। किसको बोलते हैं, बहु उत्पादन, है ना। बहु उत्पादन मतलब कि अत्यधिक मात्रा में अपने किसी चीज़ का अपने उत्पादन करते हैं तो वहाँ अपने किसका प्रयोग करेंगे, मास प्रोडक्शन अपने उसको बोलते हैं ना। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अधिक मात्रा में किसी पार्ट का निर्माण करने के लिए मशीन पार्टों को किस यंत्र द्वारा मापा जाता है? मतलब कि निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र है जिसके द्वारा अपने मापते हैं। तो सबसे पहले आपके दिमाग में आना चाहिए मास प्रोडक्शन है, तो मास प्रोडक्शन में हमेशा गेज का इस्तेमाल करते हैं, ध्यान रखना है ना। कैलिपर का इस्तेमाल नहीं करते, माइक्रोमीटर का इस्तेमाल नहीं करते। क्यों? क्योंकि माइक्रोमीटर के द्वारा जब हम रीडिंग लेते हैं तो टाइम लगता है उस रीडिंग को पढ़ने में, कुशल कारीगर होना चाहिए, है ना, तो इसका प्रयोग नहीं करते। टेम्पलेट का प्रयोग अपने नहीं करते। तो गेज का प्रयोग अपने कहाँ करते हैं? मास प्रोडक्शन में, मतलब कि बहु उत्पादन में अत्यधिक मात्रा में किसी पार्ट का अपने निर्माण करना है तो वहाँ अपने किसका प्रयोग करेंगे? गेज का प्रयोग करेंगे, ध्यान रखना है ना। तो आपके तीन चार क्वेश्चन एक क्वेश्चन में क्लियर हो रहे हैं, तो कृपया कर इस चीज़ को आप बेटर तरीके से समझिए, बेटर तरीके से करिए ना, हमेशा के लिए याद रखिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, गेज प्राय किस धातु का बना होता है? तो देखिए गेज का नाम आता है तो हमेशा गेज को टूल स्टील से बनाया जाता है। किससे बनाया जाता है? टूल स्टील से बनाया जाता है। बहुत कम यानी कि विशेष प्रकार के यदि अपने यूज होता है तो वहाँ हाई कार्बन स्टील का कर सकते हैं, लेकिन अन्यथा यदि हाई कार्बन स्टील का प्रयोग नहीं करते। माइल्ड स्टील का प्रयोग अपने नहीं करते, स्टेनलेस स्टील का अपने प्रयोग नहीं करते। गेज है, चाहे वो कौन सा गेज है, स्नैप गेज है या फिर प्लग गेज है, थ्रेडेड गेज है, कौन सा भी गेज है, गेज को हमेशा टूल स्टील से बनाया जाता है। क्यों बनाया जाता है? क्योंकि ये घिसाव रोधी होता है, मतलब जल्दी घिसता नहीं है। कंप्लीट है, तो ये इसका राइट आंसर है टूल स्टील। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए जैसा कि आपको मैंने काफ़ी बार बताया हुआ है, पहले ही बताया हुआ है कि मेरी टेस्ट सीरीज के अंदर मैं आपको वही क्वेश्चन देता हूं जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन होते हैं और जो आज तक के कंपटीशन एग्जाम में आए हुए होते हैं, है ना। तो कृपया कर आप पूरी वीडियो जरूर देखिएगा। यदि किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप जरूर पूछिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए वर्कशॉप गेज की परिशुद्धता कितनी होती है? यहाँ बात कर रहा है वर्कशॉप गेज, तो यहाँ नाम से आपको पता चलता है वर्कशॉप वर्कशॉप गेज, वर्कशॉप में प्रयोग होने वाले गेज की परिशुद्धता कितनी होती है। तो देखिए सबसे पहले अपने बात करते हैं, इसका राइट आंसर है, राइट आंसर इसका कहलाता है B point zero zero five inch. इसकी क्या है? परिशुद्धता होती है। किसकी परिशुद्धता होती है? वर्कशॉप गेज की, ध्यान रखना ना। सबसे पहले वर्कशॉप गेज आता है, उसके पास इंस्पेक्शन गेज आता है, उसके पास मास्टर गेज आता है। क्रम से अपने चले तो सबसे पहले वर्कशॉप गेज की परिशुद्धता पूछिए तो वर्कशॉप गेज की इंग्लिश सिस्टम में पॉइंट जीरो जीरो पाँच इंच होता है ना, तीन जीरो लगती है, ये आप थोड़ा ध्यान रखना ना। अब अपने बात करते हैं इंग्लिश सिस्टम में तो इसका ये अल्प ये अपने पास परिशुद्धता है। यदि मीट्रिक सिस्टम इसकी परिशुद्धता आ जाती है तो मीट्रिक सिस्टम इसकी परिशुद्धता कितनी होती है? Point zero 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 five one M M, ध्यान रखना ना, क्योंकि मीट्रिक सिस्टम है तो एम एम अपने पास आता है, तो point zero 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 five one M M, इसमें point zero zero five inch है, यानी कि आप यदि आप इतना पीछे के हिस्सा काट देते हैं तो इंग्लिश सिस्टम है, एक और लगा दोगे तो वो मीट्रिक सिस्टम में बन जाएगा। इस प्रकार ट्रिक से आप याद रखा करो ताकि आपको ज़्यादा याद रहे और लंबे समय तक याद रहे, है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, इंस्पेक्शन गेज की परिशुद्धता बताइए। अब देखिए सबसे पहले गेज आता है मास्टर, ये सॉरी वर्कशॉप गेज, उसके बाद आता है इंस्पेक्शन गेज, उसके बाद आता है मास्टर गेज। तो नंबर दो पे अपने पास आता है इंस्पेक्शन गेज की परिशुद्धता कितनी होती है या परिशुद्धता बताइए। तो देखिए मास्टर वर्कशॉप गेज से इसकी परिशुद्धता ज़्यादा होती है, तो इसका राइट आंसर है बी। बी कितना है? Point zero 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 three inch, मतलब कि तीन से पहले तीन जीरो लगे हुए, ध्यान रखना ना, किसी प्रकार आप याद रख सकते हो। ये तो इसका इंग्लिश सिस्टम में, क्यों इंग्लिश सिस्टम में इंच का प्रयोग अपने करते हैं ना। यही अब क्वेश्चन आपसे यदि मीट्रिक सिस्टम में पूछ लेते हैं तो मीट्रिक सिस्टम में है point zero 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 eight five M M, ध्यान रखना है ना। ये इसका मीट्रिक सिस्टम में है, तो इसका आपको कई क्वेश्चन क्लियर हो रहे हैं, ध्यान रखना। इंग्लिश सिस्टम और मीट्रिक सिस्टम में आपको मैंने आपको दोनों बताया है। और यदि इसका अपने पास पूछता है तो point zero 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 five one M M है ना, दोनों कंप्लीट है, ध्यान रखना आप। इसका राइट आंसर अपने पास B point zero zero three zero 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 three inch है ना, और मीट्रिक सिस्टम है point zero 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 eight five M M. Complete है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, लिमिट गेज से क्या तात्पर्य है। लिमिट गेज, देखिए लिमिट गेज में अपने पास हमेशा दोनों तरफ सिरे होते हैं, एक सिरा होता है गो सिरा, एक तरफ होता है नो गो सिरा। तो देखिए इसके अंदर अपने क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, गो सिरा सुराख में जा सके परंतु नो गो सिरा नहीं जा सके, या फिर नो गो सिरा सुराख में जा सके परंतु नो गो सिरा नहीं जा सके। तो देखिए सिंपल सा है, नाम से पता चलता है गो, गो का मतलब जाना चाहिए, नो गो, नो गो मतलब नहीं जाना चाहिए। तो इसका राइट आंसर अपने पास क्या है, ए है। मतलब कि लिमिट गेज के अंदर गो सिरा नो गो सिरा दो सिरे होते हैं, गो सिरा इस सुराख में जाना चाहिए, नो गो सिरा सुराख में नहीं जाना चाहिए। तो वो अपने पास पार्ट क्या है, शुद्ध पार्ट है, मतलब कि सही साइज में पार्ट बना हुआ है, ये ध्यान रखना ना। लिमिट गेज से क्या तात्पर्य है, गो सिरा जाना चाहिए सुराख में और नो गो सिरा नहीं जाना चाहिए। कंप्लीट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, स्नैप गेज से क्या तात्पर्य है। देखिए स्नैप गेज या स्नैप गेज की बात कर रहा है, डायग्राम में आपको पता चल रहा है स्नैप गेज कौन सा होता है। तो स्नैप गेज से क्या तात्पर्य है, तो देखिए सबसे पहले जो गेज लंबाई मापते हैं बिल्कुल मापते हैं, गेज के द्वारा लंबाई भी अपने मापते हैं। जो गेज लंबाई और मोटाई दोनों मापते हैं बिल्कुल मापते हैं, दोनों चीज़ अपने मापते हैं इस गेज के द्वारा। जो गेज बाहरी व्यास मापते हैं बिल्कुल माप सकते हैं अपने बाहरी व्यास। तो इसका राइट आंसर क्या है अपने पास, उपरोक्त सभी है, ध्यान रखना, ठीक है। स्नैप गेज सी आकृति का स्नैप गेज होता है ना। स्नैप गेज से क्या तात्पर्य है, गेज की लंबाई भी अपने मापते हैं, गेज से लंबाई और मोटाई दोनों भी मापते हैं और बाहरी व्यास भी मापते हैं, ध्यान रखना है ना। तो इसका राइट आंसर अपने पास आता है डी, उपरोक्त सभी। और जितने भी मैंने आपको ये क्वेश्चन देता हूँ मेरे टेस्ट सीरीज के अंदर, ये टोटल क्वेश्चन आज तक के कॉम्पिटिशन एग्जाम में आए हुए होते हैं और हंड्रेड वन परसेंट ये आने के चांस रखते हैं, ध्यान रखना ना। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इनको आप लिख सकते हो, नोट्स बना सकते हो, किसी प्रकार की कोई दिक्कत है तो आप मेरे से पूछ सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, सुराख की जांच करने हेतु कौन सा गेज प्रयोग किया जाता है? तो देखिए सुराख का साइज मापना या जांच करना है ना, तो कौन सा गेज अपने प्रयोग करते हैं? वायर गेज का करते हैं? नहीं करते। क्यों? वायर गेज के द्वारा तो अपने वायर की मोटाई चेक करेंगे, या फिर शीट की मोटाई चेक करेंगे, या फिर वायर का व्यास चेक करेंगे ना। सुराख का तो कोई लेगा देगा नहीं है। फिलर गेज का प्रयोग अपने कहाँ करते हैं? फिलर गेज का प्रयोग करते हैं अपने क्लियरेंस चेक करने के लिए, थिकनेस चेक करने के लिए, दो पार्ट मैचिंग पार्टों के बीच में गैप है तो उसको चेक करने के लिए अपने फिलर गेज का प्रयोग करेंगे। रिंग गेज का अपने प्रयोग कहाँ करते हैं? रिंग गेज का अपने प्रयोग करते हैं बाहरी व्यास चेक करने के लिए। तो अपने पास बच्चा कौन सा? प्लग गेज। तो प्लग गेज का प्रयोग अपने कहाँ करते हैं? सुराख की जांच करने में, करने के लिए अपने प्लग गेज का प्रयोग करते हैं। गेज नाम आता है, इसका मतलब क्या है? मास प्रोडक्शन में अपने यूज करते हैं, ध्यान रखना ना। प्लग गेज, ये gauge, wire gauge, plug gauge, feeler gauge, ring gauge, ये टोटल ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। तो इनको बढ़िया तरीके से आप समझिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, किस गेज के द्वारा कार्यखंड के बाहरी और आंतरिक त्रिज्या मापे जा सकते हैं? किस गेज के द्वारा? तो देखिए किस गेज के द्वारा बाहरी त्रिज्या मापनी और आंतरिक त्रिज्या मापनी है, दोनों ही अपने पास मापनी है। तो नाम से पता चलता है, बिना किसी झंझट के, बिना किसी दिक्कत के, रेडियस गेज इसका आंसर है। क्या कौन सा आंसर है? रेडियस गेज आंसर है इसका, ध्यान रखना है ना। क्यों? नाम से पता चलता है रेडियस चेक करने के लिए। तो बाहरी हो चाहे अंदरूनी हो, त्रिज्या हम अपने मापते हैं ना, आर मापते हैं, तो आर को अपने क्या बोलते हैं? रेडियस ही तो बोलते हैं, त्रिज्या बोलते हैं। तो त्रिज्या को मापने के लिए अपने किसका गेज प्रयोग करते हैं? रेडियस गेज का प्रयोग करते हैं। प्लग गेज का मैंने आपको ऊपर बताया था, प्लग गेज का प्रयोग करते हैं सुराख का साइज चेक करने के लिए। और रिंग गेज का अपने प्रयोग कहाँ करते हैं? बाहरी व्यास चेक करने के लिए रोड का। टेपर गेज का प्रयोग करते हैं टेपर चेक करने के लिए। हटाओ उन सबको ना। तो राइट इसका आंसर है रेडियस गेज का प्रयोग अपने कहाँ करते हैं, चाहे वो बाहरी हो चाहे अंदरूनी हो, त्रिज्या मापने के लिए अपने चेक करते हैं। कंप्लीट है, चले आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, एक ड्रिल का कोण किस गेज के द्वारा मापा जाता है? यह मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। एक ड्रिल का कोण किस गेज के द्वारा मापा जाता है? स्क्रू पिच गेज के द्वारा मापा जाता है? नहीं मापा जाता है। क्यों? स्क्रू पिच गेज, तो पिच का प्रयोग अपने करते हैं ना, पिच चेक करने के लिए यूज करते हैं। रिंग गेज का मैंने आपको बता दिया, भारी व्यास डायमीटर मापने के लिए रोड का। प्लग गेज का प्रयोग मैंने बता दिया अंदरूनी सुराख का साइज चेक करने के लिए। अपने पास बच्चा कौन सा? एंगल गेज। तो एंगल गेज का अपने प्रयोग कहाँ करते हैं? ड्रिल का कोण चेक करने के लिए अपने प्रयोग करते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। एंगल गेज कंप्लीट है, बिना किसी दिक्कत के। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, स्लिप गेज का दूसरा नाम क्या है? स्लिप गेज, स्लिप गेज आपको मैंने बताया है, स्लिप गेज का दूसरा नाम बताइए। तो स्लिप गेज का दूसरा नाम अपने पास आता है Johnson block slip gauge. Slip gauge को अपने को कौन क्या बोलते हैं? जॉनसन स्लिप गेज भी अपने बोलते हैं, जॉनसन ब्लॉक गेज भी अपने बोलते हैं। तो इसका राइट आंसर अपने पास B, Johnson block gauge. Roller gauge अपने कभी नहीं कहते इसको, रिंग गेज अपने नहीं कहते, टेपर गेज अपने नहीं कहते। तो जो बचा अपने पास उसका राइट आंसर है, है ना। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, टेलीस्कोपिक गेज किस काम में प्रयोग होता है? टेलीस्कोपिक गेज, तो देखिए टेलीस्कोपिक गेज आपको डायग्राम में पता चल रहा है। मैंने पहले भी टेस्ट सीरीज में कई बार क्वेश्चन ये आपको पुटअप किया है, मैंने बताया आपने, मैं महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये ध्यान रखना। तो सबसे पहले अपने बात करते हैं टेलीस्कोपिक गेज किस काम में प्रयोग होता है? स्क्रू पिच मापने के लिए नहीं, स्क्रू पिच मापने के लिए तो स्क्रू पिच गेज है। टेप, टेप का साइज मापने के लिए बिल्कुल नहीं जी, स्लॉट मापने के लिए बिल्कुल नहीं अपने प्रयोग करते हैं। तो बड़े सुराखों का आंतरिक व्यास चेक करने के लिए अपने प्रयोग करते हैं। कहाँ करते हैं? बड़े साइज के सुराख है, बड़े साइज के मतलब जहाँ प्लग गेज का अपने प्रयोग नहीं कर सकते हैं ना, तो वहाँ पर क्या करते हैं, टेलीस्कोपिक गेज का अपने प्रयोग करते हैं। कंप्लीट है ना। टेलीस्कोपिक गेज का प्रयोग अपने कहाँ करते हैं, बड़े साइज जो बड़े साइज के जो सुराख है उनका अंदरूनी व्यास चेक करने के लिए अपने प्रयोग करते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, 60 डिग्री के कोण पर शुद्धता के लिए लेथ के थ्रेडिंग टूल की जांच करने के लिए निम्नलिखित गेज में से किस गेज का प्रयोग किया जाता है? थोड़ा सा इसको ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चन मैं वापस बोलता हूँ। 60 डिग्री के कोण पर शुद्धता के लिए, शुद्धता के अंदर मतलब लेथ के थ्रेडिंग टूल की, मतलब जो थ्रेडिंग काटने का जो टूल होता है उसकी जांच करने के लिए, मतलब कि वो सही है, उसका एंगल सही है या नहीं है, जांच करने के लिए निम्नलिखित में से कौन से गेज का प्रयोग करते हैं? तो देखिए सबसे पहले अपने बात करते हैं स्क्रू पिच गेज। क्या स्क्रू पिच गेज का प्रयोग करते हैं? नहीं करते। क्यों? क्यों नहीं? क्योंकि स्क्रू पिच गेज का प्रयोग तो पिच को मापने के लिए अपने करते हैं। थ्रेडेड रिंग गेज का प्रयोग करते हैं? नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि ये तो थ्रेडेड होल होगा तो उसको जो बाहरी थ्रेडेड कटी होगी रोड पे तो उसको चेक करने के लिए है। अपने पास आता है रेड रिंग गेज, ये कुछ होता ही नहीं है। अपने पास बच्चा कौन सा? सेंटर गेज। तो ध्यान रखिएगा हमेशा जो थ्रेडिंग काटने के लिए जो टूल होता है इस प्रकार का अपने पास ये टूल होता है, इसमें दो तीन एंगल बने होते हैं ना, तो इस प्रकार के अपने जो टूल को अपने क्या बोलते हैं, सेंटर गेज बोलते हैं। इसमें अलग अलग आकृति के मतलब साठ डिग्री, पचपन डिग्री, पैंतालीस डिग्री, मतलब जो अलग अलग प्रकार के जो अपने टूल होते हैं, एंगल होते हैं, वो इसमें कटे होते हैं। तो अपने किसका प्रयोग करते हैं, सेंटर गेज का अपने प्रयोग करते हैं। ध्यान रखना ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार कंपटीशन एग्जाम में आया हुआ है, लगभग ये पुटअप हो ही जाते हैं, है ना। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, किस ग्रेड की शुद्धता वाले स्लिप गेज को कैलिब्रेशन ग्रेड भी कहते हैं? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। स्लिप गेज किस ग्रेड में पाए जाते हैं? तो देखिए डबल जीरो ग्रेड में भी होते हैं, जीरो ग्रेड होता है, फर्स्ट ग्रेड होता है, सेकंड ग्रेड होता है। ये सारे के सारे अपने पास क्या है, स्लिप गेज के ग्रेड है। इतने ग्रेड ग्रेड में स्लिप गेज पाया जाता है। यहाँ ये बोल रहा है कैलिब्रेशन ग्रेड कौन सी होती है, तो कैलिब्रेशन ग्रेड होती है जीरो ग्रेड वाले जो स्लिप गेज है उसको अपने क्या बोलते हैं, कैलिब्रेशन ग्रेड बोलते हैं। ध्यान रखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, गियर के दांतों की प्रोफाइल की जांच की जाती है। तो देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबसे पहले अपने बात करते हैं प्रकाशीय पायरोमीटर से, बिल्कुल नहीं करते जी। फिर स्लिप गेज से बिल्कुल नहीं करते, साइन बार से बिल्कुल नहीं करते। तो बच्चा कौन सा, प्रकाशीय प्रोजेक्टर से। तो अपने गियर के दांतों की प्रोफाइल की जांच किससे करते हैं, प्रकाशीय प्रोजेक्टर से करते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। सोलह नंबर का कितना कौन सा आंसर है, बी आंसर है, प्रकाशीय प्रोजेक्टर से। कंप्लीट है। इसका एक क्वेश्चन आगे होएगा, मैं वहां आपको क्लियर करूंगा इस क्वेश्चन को। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन ध्यान रखना, इसको जरूर कर लेना। गियर के दांतों की प्रोफाइल चेक करने के लिए, मतलब कि जो एक प्रकार से एक समान दांते बने कि नहीं बने, उनमें किसी प्रकार का विरूपण तो नहीं है, तो उसकी जांच करने के लिए अपने किसका करते हैं, प्रकाशीय प्रोजेक्टर का प्रयोग करते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, डायल गेज का कार्य सिद्धांत आधारित होता है। तो देखिए डायल गेज, डायल गेज आपको पता है क्या करता है, समतलता चेक करता है ना, सरफेस की रफनेस चेक करता है, डायल गेज का अपने प्रयोग करते हैं। तो देखिए डायल गेज के अंदर रेक और पिनियन होता है। क्या होता है, रेक और पिनियन। तो ये डायल गेज किस सिद्धांत पर कार्य करता है, रेक और पिनियन के सिद्धांत पर ही कार्य करता है। सॉरी ये रेट नहीं होता, रेक होता, ध्यान रखना था ना, ये मिस प्रिंटिंग हुआ है। तो रेक और पिनियन के सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक है। तो इसमें से देखिए रेक कौन सा होता है, यदि सिंपल सीधी रोड है उस पर अपने इस प्रकार के दांते काट दिए तो इसे अपने बोलते हैं रेक। और यदि किसी गोल सतह पर अपने दांते काटते हैं तो ये अपने पास है पिनियन, इसे अपने क्या बोलते हैं, पिनियन। तो ये रेक है, ये पिनियन है। तो किस पे आधारित कार्य करता है, रेक और पिनियन का इसका सिद्धांत होता है, ध्यान रखना ना। डायल गेज का सिद्धांत क्या होता है, रेक और पिनियन का सिद्धांत होता है। जैसे माइक्रोमीटर का सिद्धांत क्या होता है, नट और बोल्ट के सिद्धांत पर कार्य करता है ना। और जैसे वर्नियर कैलिपर किसके सिद्धांत पर कार्य करता है, दो अनुरूप स्केलों के अल्पतमांक के आधार पर कार्य करता है। सेम उसी प्रकार डायल गेज किसके सिद्धांत पर कार्य करता है, रेक और पिनियन के सिद्धांत पर कार्य करता है ना। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पुटअप हुआ है, तो इसको आप ध्यान से समझिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास क्या आता है, अठारहवां क्वेश्चन है, प्रकाशीय गेज निम्नलिखित सिद्धांत पर कार्य करता है। अभी मैंने आपको पहले क्वेश्चन आया था प्रकाशीय गेज का, तो वही क्वेश्चन यहाँ थोड़ा इसको ध्यान से समझिएगा। प्रकाशीय गेज निम्नलिखित सिद्धांत पर कार्य करता है। क्या सिद्धांत है? प्रकाशीय गेज किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो देखिए प्रकाशीय गेज हमेशा परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। किस सिद्धांत पर कार्य करता है? परावर्तन। परावर्तन को अपने बोलते हैं रिफ्लेक्शन। क्या बोलते हैं? रिफ्लेक्शन। रिफ्लेक्शन के सिद्धांत पर कार्य करता है, ये ध्यान रखना ना। रिफ्लेक्शन मतलब कि किरणें जिस सतह से होकर वापस टकराकर उसी आवरण में वापस आती है तो उसे अपने क्या बोलते हैं? परावर्तन बोलते हैं, ध्यान रखना। तो प्रकाशीय गेज किस सिद्धांत पर कार्य करता है? परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। प्रकीर्णन के सिद्धांत पर नहीं कार्य करता, ध्रुवण के सिद्धांत पर नहीं कार्य करता, व्यतिकरण के सिद्धांत पर नहीं करता। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है या फिर रिफ्लेक्शन के आधार पर कार्य करता है। मतलब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करते समय टकराकर पुनः उसी अवस्था में वापस आ जाता है, तो वो अपने पास क्या कहलाता है? रिफ्लेक्शन कहलाता है। कंप्लीट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन अपने पास आता है, सामान्यतः जो स्लिप गेज, स्लिप गेज को अपने जॉनसन स्लिप गेज के बोलते हैं, बिल्कुल सही है। तो सामान्यतः जो स्लिप गेज काम में लाया जाता है उसमें कितने पीस होते हैं, ये ध्यान रखिएगा आप, कई बार क्वेश्चन आया है। सामान्यतः उसमें कितने पीस होते हैं? देखिए सबसे पहले यदि मैं साधारणतः बात करता हूं तो 118 पीस वाले का सबसे ज़्यादा यूज होता है। किसका यूज होता है? 118 पीस वाले का। मतलब कि जॉनसन स्लिप गेज है वो एक पूरा ब्लॉक है, उसके अंदर 118 पीस होंगे अलग अलग साइज के। कंप्लीट है। उसके बाद इक्यासी नंबर साइज वाले का भी अपने प्रयोग करते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। लेकिन यदि इस प्रकार आपके पास ऑप्शन में 118 है तो 101% आपको 118 ही राइट आंसर ध्यान रखना। सबसे ज़्यादा अधिक यूज अपने कौन सा करते हैं? 118 पीस वाले जॉनसन स्लिप गेज का अपने प्रयोग करते हैं। कंप्लीट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, डेप्थ माइक्रोमीटर का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? देखिए डेप्थ नाम आता है, डेप्थ का मतलब होता है गहराई। तो गहराई माइक्रोमीटर का प्रयोग अपने कहाँ करते हैं? तो जायज है गहराई मापने के लिए करते हैं। तो गहराई मापने के लिए मतलब क्या है? होल की गहराई मापने के लिए अपने इसका प्रयोग करते हैं ना। बाहरी व्यास नहीं मापते, कोण मापने के लिए, भीतरी व्यास मापने के लिए मतलब ही नहीं है। तो डेप्थ माइक्रोमीटर, डेप्थ का मतलब होता है गहराई, तो होल की गहराई मापने के लिए अपने किसका प्रयोग करते हैं? डेप्थ माइक्रोमीटर का प्रयोग करते हैं। बड़े ही सिंपल तरीके से मैं आपको बताता हूँ और बिल्कुल साधारण तरीके से आप इसको समझिए, कंफ्यूज होने वाली कोई बात नहीं है, बड़े प्रेम से आप इसको समझिए, ठीक है। किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। यदि आप रोजाना बीस तीस बीस तीस आप क्वेश्चन क्लियर करते हो तो एक महीने में देख लीजिए आपके कितने क्वेश्चन क्लियर होते हैं, तो आपको दिक्कत नहीं है। किसी प्रकार का कंपटीशन आ जाए, किसी प्रकार का एग्जाम आ जाए, आप बेझिझक उसको फाइट करते हो, है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, डेप्थ माइक्रोमीटर का अल्पतमांक कितना होता है? अब देखिए यहाँ सबसे पहले बात आती है अल्पतमांक। अल्पतमांक का मतलब होता है लिस्ट काउंट, उसका क्या लिस्ट काउंट है ना, आपने नाम सुना होगा। लिस्ट काउंट अपने किसे बोलते हैं? कम से कम जो माप ली जा सकती है, कम से कम कितनी माप ले सकता है उसे अपने क्या बोलते हैं? अल्पतमांक या फिर लिस्ट काउंट बोलते हैं। तो यहाँ सबसे पहले अपने बात करते हैं डेप्थ माइक्रोमीटर का अल्पतमांक कितना होता है। मीट्रिक सिस्टम में पॉइंट जीरो वन एम एम, ध्यान रखना, ठीक है। और इंग्लिश सिस्टम में point zero zero one inch होता है, ध्यान रखना, ठीक है। कंप्लीट है, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है। चाहे माइक्रोमीटर कौन सा ही आ जाए, चाहे आउटसाइड आ जाए, चाहे इनसाइड आ जाए, चाहे बाहर ही आ जाए, या फिर अपने पास डेप्थ माइक्रोमीटर आ जाए, कोई भी माइक्रोमीटर आ जाए, उसका लिस्ट काउंट मीट्रिक सिस्टम में पॉइंट जीरो वन एम एम और इंग्लिश सिस्टम में point zero zero one inch ही होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना इसके अंदर। तो यहाँ अपने पास डेप्थ माइक्रोमीटर का अल्पतमांक पूछा है तो जायज है point zero zero one M M. यदि ये ऑप्शन के अंदर इंच आता है तो आप बेझिझक छोड़िए, एम एम है तो एम एम में आप जवाब दीजिए, है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, वर्नियर ऊंचाई मापी में जब जबड़ा कार्यपट को स्पर्श करता है तब वर्नियर पैमाना प्रदर्शित करता है। देखिए आपको क्वेश्चन समझने की जरूरत है, क्वेश्चन ही आपको आंसर दे देता है। वर्नियर ऊंचाई गेज मतलब कि वर्नियर हाइट गेज की बात करता है, किसकी बात है? वर्नियर हाइट गेज अपने इसको बोलते हैं। मैं जब जबड़ा कार्यपट को मतलब कि वर्नियर हाइट गेज का जो स्क्राइबर है वो बिल्कुल जीरो अवस्था में, बिल्कुल यानी कि सरफेस प्लेट के टच कर रहा है, तो तब वर्नियर पैमाना क्या प्रदर्शित करेगा? तो ध्यान रखिएगा उस समय जीरो रीडिंग होती है, किसी प्रकार का वो माइक्रोमीटर रीडिंग नहीं दर्शा रहा है, किसी प्रकार के माप नहीं ले रहा है, ध्यान रखना ना, किसी प्रकार की उस पर रीडिंग अंकित नहीं है, तो इसका मतलब वो क्या है? जीरो रीडिंग, मतलब प्रारंभिक अवस्था में है वो। तो इसका राइट आंसर अपने पास क्या होता है? जीरो रीडिंग है। तो ध्यान से क्वेश्चन थोड़ा सा एक बार वापस देखिए, वर्नियर ऊंचाई मापी में जब जबड़ा कार्यपट को स्पर्श करता है तब वर्नियर पैमाना प्रदर्शित करता है, क्या प्रदर्शित करेगा? जीरो रीडिंग सर, कुछ चला ही नहीं हुआ, ये कुछ खुला ही नहीं हुआ है ना, तो जीरो रीडिंग इसका राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर में कितने फ्लूट होते हैं? फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर में तो देखिए फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर में आपने देखा होगा पे, पेचकस आता है जिसके अंदर प्लस चिन्ह बना होता है ना, प्लस चिन्ह बना होता है, या फिर इसी प्रकार का स्क्रू भी कई होते हैं जिनके अंदर ये प्लस चिन्ह बना होता है ना। तो यहाँ कितने फ्लूट कटे होते हैं? चार फ्लूट कटे होते हैं। कितने कटे होते हैं? फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर में कितने फ्लूट कटे होते हैं? चार कटे होते हैं। कंप्लीट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, डायल गेज का इंग्लिश सिस्टम में लिस्ट काउंट बताइए। अब देखिए मैंने आपको बताया था इंग्लिश सिस्टम हो चाहे मीट्रिक सिस्टम हो, आपको सूक्ष्म मापी यंत्र है तो आपको एक ही याद रखना है। मीट्रिक सिस्टम है तो पॉइंट जीरो वन एम एम और यदि इंग्लिश सिस्टम है तो point zero zero one inch. अब ये देखिए क्या कहता है, डायल गेज का इंग्लिश सिस्टम में लिस्ट काउंट होता है तो जायज है, लिस्ट काउंट कितना होगा इसका, point zero zero one inch. किसी प्रकार का माइक्रोमीटर आ जाए, किसी प्रकार का डायल गेज आ जाए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, उसका लिस्ट काउंट हमेशा इंग्लिश सिस्टम में इतना और मीट्रिक सिस्टम में इतना ही होगा। कंप्लीट है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, डायल गेज का मीट्रिक सिस्टम में अल्पतमांक बताइए। अब देखिए मीट्रिक सिस्टम मैंने आपको बताया था, मीट्रिक सिस्टम में अल्पतमांक इसका point zero zero sorry point zero one M M होता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये एक एम एम का सोवां हिस्सा होता है, ध्यान रखना ना, और जो इंग्लिश सिस्टम है वो एक इंच का हजारवां हिस्सा होता है। कंप्लीट है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है की शीट रूल का प्रयोग होता है। देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में आया हुआ है। की शीट रूल का प्रयोग होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। की शीट रूल का प्रयोग हमेशा सिलिंड्रिकल कार्य पर होता है, बेलनाकार सतह पर होता है। कहाँ होता है? बेलनाकार सतह पर, है ना। अब मान लीजिए बेलनाकार कोई रोड है, उस पर आपको समानांतर रेखाएं खींचनी है। जैसे मान लीजिए अपने पास कोई रोड है, इसके एक्स के बिल्कुल समानांतर आपको यहाँ रेखा खींचनी है, या तो आपकी रेखा टेढ़ी जाएगी या इधर जाएगी, मतलब आप बिल्कुल सीधा नहीं खींच सकते, है ना, सीधी रेखा नहीं खींच सकते। तो यहाँ क्या होता है, सिलिंड्रिकल सरफेस पर यदि आपको बिल्कुल समानांतर रेखा खींचनी है एक्स के समानांतर, तो आप किसका प्रयोग करते हो, की शीट रूल का प्रयोग करते हो, ध्यान रखना, ठीक है। सिलिंड्रिकल कार्य पर मतलब कि इस प्रकार का ये अपने पास एक स्केल होता है, ध्यान रखना, है ना। एंगल, एंगल आकृति का ना, ये एंगल, एंगल आपने देखी होगी, गेट वगैरह अपने लगते हैं ना, चौगाट वगैरह अपने बनाते हैं, तो इस प्रकार का जो रूल है वो की शीट रूल होता है, ठीक है। सिलिंड्रिकल जॉब पर अपने इसका प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, किसी एडजस्टेबल स्नैप गेज में दोनों एडजस्टेबल जा होते हैं। तो देखिए स्नैप गेज बारी आती है, बात आती है, तो स्नैप गेज का प्रयोग अपने जायज है, भारी व्यास चेक करने के लिए करेंगे, चाहे वो डायमीटर हो, चाहे वो मोटाई हो, चाहे वो लंबाई हो, कोई भी हो, तो भारी अपने चेक करेंगे तो उसका प्रयोग अपने के स्नैप गेज का प्रयोग करते हैं ना। पहला क्वेश्चन आपका यहाँ क्लियर होता है। अब उसके अंदर गो और नो गो सिरे भी होते हैं ना, गो और नो गो सिरे होते हैं। अब देखिए गो सिरा हमेशा पार्ट में जाना चाहिए और नो गो नहीं जाना चाहिए, ये क्वेश्चन भी आपका क्लियर हुआ है, हुआ है। अब उसके बाद आप आते हैं अपने पास क्वेश्चन पर, किसी एडजस्टेबल स्नैप गेज में दोनों एडजस्टेबल जो होते हैं हमेशा एक ही तरफ होते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। एक तरफ ही उसके गो सिरा होगा और एक ही तरफ उसका नो गो सिरा होगा, ठीक है। दोनों तरफ नहीं होते ना बीच में होते, ठीक है। कंप्लीट है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, आंतरिक डवटेल का टेपर का मापन किया जाता है। तो देखिए क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आया हुआ है एग्जाम के अंदर। तो आंतरिक डवटेल, डवटेल किसे कहते हैं? आप अपने फिटिंग में इस प्रकार की जॉब होती है डवटेल, इस प्रकार की अपने फिटिंग की एक जॉब बनाते हैं ना, इसके अंदर दूसरा पार्ट फिट करते हैं अपने सेम इसी प्रकार का, तो ये अपने बोलता है डवटेल फिटिंग अपने बोलते हैं ना। डवटेल फिटिंग, आंतरिक डवटेल का टेपर का मान ज्ञात करना होता है तो अपने क्या करते हैं, स्लिप गेज की सहायता करते हैं ना, यहाँ रोलर लगाते हैं, कोई स्लिप गेज का भी अपने प्रयोग करते हैं। तो यहाँ इसका राइट आंसर क्या है अपने पास, स्लिप गेज की सहायता से टेपर का मान ज्ञात किया जाता है, कितने डिग्री का टेपर है ध्यान रखना, ठीक है, डवटेल के अंदर। तो इसका राइट आंसर अपने पास आता है ए, स्लिप गेज की सहायता से आंतरिक डवटेल का टेपर का मापन किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, साइन बार को प्रदर्शित किया जाता है। अब आपके दिमाग में साइन बार आना चाहिए। साइन बार का देखिए क्वेश्चन अपने पास आता है, साइन बार का प्रयोग हमेशा स्लिप गेज के साथ किया जाता है। किसके साथ किया जाता है? स्लिप गेज के साथ हमेशा अपने साइन बार का प्रयोग होता है। कंप्लीट है। साइन बार को प्रदर्शित कैसे किया जाता है? इस प्रकार का एक आकृति है साइन बार, इस प्रकार का पीस होता है, यहाँ इसके रोलर लगे होते हैं। तो इसका साइज है जो अपने कैसे लेते हैं, ये मैं एक बार साइन बार मैंने आपको बना दी, वैसे आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा होगा ना। साइन बार का साइज हमेशा एक रोलर के सेंटर से दूसरे रोलर के सेंटर तक की जो दूरी है इसके द्वारा इसका साइज लिया जाता है, ध्यान रखना, ठीक है। साइन बार का यदि साइज आपको पूछ लेता है कहाँ से लिया जाता है, इसके वेट से नहीं लिया जाता, इसके हाइट से नहीं लिया जाता, इसके पे सुराख बने होते हैं उनसे भी कोई लेना देना नहीं है। हमेशा एक रोलर के सेंटर से दूसरे रोलर के सेंटर तक की दूरी से साइन बार का साइज लिया जाता है। तो इसका राइट आंसर है बी। कंप्लीट है। चलते हैं लास्ट क्वेश्चन पर। तो लास्ट क्वेश्चन अपने पास आता है, कौन सा यंत्र अवयव के कोर के समांतर रेखा खींचने के लिए प्रयोग किया जाता है? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, हर्मोफ्रोडाइट कैलिपर। इसे अपने क्या बोलते हैं? जेनी कैलिपर भी अपने बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जेनी कैलिपर भी अपने बोलते हैं, हर्मोफ्रोडाइट के कैलिपर बोलते हैं, ओडले कैलिपर भी अपने इसको बोलते हैं, ठीक है। तो इसका प्रयोग अपने कहाँ करते हैं? किसी अवयव के कोर के समानांतर रेखाएं खींचने के लिए अपने इसका प्रयोग करते हैं। तो देखिए दोस्तों, आज मैंने आपको बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाए हैं। यदि आपको क्वेश्चन समझ आए हैं और आपको कुछ लगता है कि सीखने को मिला है तो कृपया कर वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। किसी प्रकार का आपको डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप ज़रूर पूछ सकते हो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं आपको आपके लिए फिटर की इसी प्रकार महत्वपूर्ण जानकारी टॉपिक वाइज आपके लिए समय समय पर अपडेट करता रहूँगा। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।